हम लाए हैं कांग्रेस से सत्ता निकाल के, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के। तुम ही भविष्य हो मेरे अंधभक्ति काल के, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के। सकी सैया तो खूब ही कमाते हैं, महंगाई डायन खाए जाते हैं।
कलीम साहब जी, आजकल एक खबर आप देख रहे होंगे, जो ये साक्षी की जो हत्या हुई, इसको लेकर अब इसका पूरा एंगल जो है जिहादी से जोड़ा जा रहा है।
मैंने आपको आपके ही चैनल पर ये बात बताई थी और फिर भी बोल रहा हूँ कि अपराधी किसी एक धर्म में नहीं होते हैं।
और हाँ बताइए। हाँ।
ये उन्मादी जो लोग होते हैं, अपराधी जो ये प्रवृत्ति के जो लोग होते हैं, हम समाज इसका समर्थन नहीं करते। हम तो कह रहे हैं कि इसको फांसी पर चढ़ा दो, कोई विरोध करे तो वो दोषी है, फिर मैं ये मानता हूँ। और दूसरी बात कि देखिए, समाज जो है पीसफुल होना चाहिए, नफरत नहीं होना चाहिए, मैं ये कहता हूँ। हाँ,
एक बढ़िया सा गाना सुना दीजिए अगर मोदी जी के जो आपने लिखा है, बढ़िया बेहतरीन एकदम चाय के साथ एकदम। आपका चाय की चुस्की भी पूरी हो गई।
देखिए, गाना का मतलब ये है कि अब देखिए मेरा मेरा हाँ फीलिंग वही बता रहा हूँ कि मेरा जो 2024 में जो सत्ता आएगी चुनाव में, तो मेरा यही मुद्दा है और हम जनता भी पूछेंगे कि तुम किस मुंह से हमारे गांव में या हमारे पास आओगे।
आपके शब्द, आपकी फीलिंग, भावनाएं।
तुमने जो भी हमसे वादा किया था वो वादा पूरा हुआ नहीं। तो मुझे लगता है कि शायद ये लोग ये कहें बीजेपी कि हम लाए हैं, हम लाए हैं कांग्रेस से सत्ता निकाल के, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के। तुम ही भविष्य हो मेरे अंधभक्ति काल के, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के। और आगे ये है कि मध्यम अवाम के आगे से थाली तो खींचा, आ थाली खींच ली गई है हमारे मध्यम अवाम के वर्ग के सामने से। तो मध्यम अवाम के आगे से थाली तो खींचा, बेटी बहन को ला के तुम सड़कों पे है पीटा। वर्तमान खराब हो रहा हिस्ट्री के नाम पे, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के। और आगे ये है कि सत्ता के दाव पेच से रखना न वास्ता, बच्चों की फिक्र कर लो अब खस्ता है रास्ता।
भटका न दे कोई तुम्हें चाय के नाम पे, इस कुर्सी को रखना मेरे भक्तों संभाल के। तो यही कह सकते हैं, क्योंकि भक्त ही वोट दे सकते हैं, जो देशभक्त हैं वो इनको ब-, ब-, क्या कहेंगे मालूम है, भाग भाग मिलका भाग। जो देखे आपने मीनाक्षी लेखी भी भागती हुई नजर आई, वैसे ही वैसे ही इनके नेता भी भागते हुए नजर आएंगे, हमारे बीच में ये नहीं आ सकते हैं। हाँ,
मतलब अब जो है आ, शेख साहब जो है वो अब एक नए भारत की को बनाने के लिए निकल पड़े हैं।
नए भारत के लिए नए भारत कब नया भारत बनता है? भारत नहीं सोच।
जब एक नई सोच होगी, जब नए लोग होंगे, जब चीज़ें बेहतर से बेहतर होंगी, वो नया भारत होगा ना।
आ-, आज की गवर्नमेंट हम युवाओं को क्या कह रही है कि रोजगार इसलिए नहीं मिल पा रहा है क्योंकि हमारे अंदर काबिलियत ही नहीं है। कह रही है नहीं है, स्किल नहीं है हमारे युवाओं में। और ये जो गोदी मीडिया है, ये अपने मीडिया स्टूडियो में बैठ करके सिर्फ स्टोरी बना रही है, ये बूम लेकर के हम जनता के बीच नहीं आ रही है। तो ये हमारा दुख है कि जो हम दुर्भाग्य है और दुख भी है कि जो मीडिया इसके ये इसके पहले हम आम नागरिक जो होते हैं उनके घर के किचन में घुस जाती थी और हाउस वाइफों के पास माइक लगा करके उनके किचन का बजट पूछती थी कि बिगड़ गया बजट, और सरकार पर सवाल करती थी। तो मैं उस मीडिया को ढूंढने निकला हूँ जो रात को आठ बजे कहती थी कि सखी सैया तो खूब ही कमाते हैं, महंगाई डायन खाए जाते हैं। तो वो मैं क्यों नहीं स्लोगन चल रहा है, मैं उस मीडिया को ढूंढने निकला हूँ। जो हम टीवी रिमोट खोलते थे तो एक आता था कि हम मोदी जी को लाने वाले हैं, अच्छे दिन आने वाले हैं। तो मैं वो पूछने निकला हूँ कि अच्छे दिन आने वाले थे तो हमारे कच्चे दिन कैसे आ गए, ये सवाल करने मैं निकला हूँ। हाँ,
आप ये कह रहे हैं कि आप बाहर निकलेंगे, लोगों को समझाएंगे, अलग-अलग राज्यों में जाएंगे और लोगों से मुलाकात करेंगे, कैसे समझा पाएंगे? क्योंकि यही तो वो लोग हैं जो मोदी को लेकर आए हैं, यही तो वो लोग हैं जिन्हें हिंदू राष्ट्र चाहिए, यही तो वो लोग हैं जो मुसलमान को गाली देते हैं।
नहीं नहीं नहीं, हमारे बीच में ये सब देखिए, सब कोई हिंदू है कोई मुस्लिम है, नहीं नहीं, यही तो हम समाज है, यही समाज है।
कैसे समझाएंगे? हाँ, नहीं, मैं इनकी बात नहीं कर रही हूँ, मतलब जो कुछ, हाँ एग्जैक्टली यही समाज है।
हमारे अंदर इस तरह का कोई भावना है भाई?
हाँ बताइए।
बताइए, हमारे अंदर कोई हिंदू मुस्लिम की भावना है? नहीं है। मीडिया ही दिखा रही है हमें, तो उस मीडिया को मैं ढूंढ रहा हूँ कि हमारी समस्या दिखाओ, तुम हमें लड़ाओ मत।
हाँ, तो कुछ चैनल्स का नाम है जो दिक्कत होती?
हाँ, नहीं, मैं उनका नाम पूरी जनता को पता है, पूरे देश को, दुनिया को पता चल गया है। इसीलिए ये प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में एक सौ इकसठवें नंबर पर रैंक कर रहे हैं, पूरी दुनिया को पता है। हाँ,
तो कलीम शेख को इतना पता है और कलीम शेख इतना फेमस हो रहा है, कलीम शेख के पास कोई आए नहीं पॉलिटिकल पार्टी वार्टी के, अरे हमारे लिए प्रचार कर दो?
नहीं नहीं नहीं, हमारे पास आएंगे भी तो मैं नहीं जाना है, क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि नेता अगर न लेता होता तो भारत विश्व विजेता होता, और मैं सोन चिरैयन की बगियन में बिस्तर डाल के लेटा होता।
हाँ, हाँ, सही बात, मौका अच्छा था, मौका था आपके पास, आते लोग तो आप जाते और
हाँ, नहीं नहीं, मैं मौके की तलाश में निकला ही नहीं हूँ। जिन्होंने हम, जिनको हमने मौका दिया था उन्होंने हमको धोखा दिया है, इसलिए मैं पूछने निकला हूँ।
हाँ, हाँ, क्या बात है, जिन्होंने मौका दिया उन्होंने धोखा दिया और इसीलिए हाँ,
हाँ, हमने मौका दिया और उनने धोखा दिया, तो इसलिए मैं वो पूछने निकला हूँ।
हाँ, तो जिन्होंने मौका दिया उन्होंने धोखा दिया, उन्हीं धोखे जो धोखा मिला है उसी उन-, उन्हीं से इर्द गिर्द सवाल ये पूछने के लिए अब निकले हुए, जहाँ पर लोगों से बातचीत करेंगे, लोगों को जागरूक वो करेंगे, क्योंकि चुनाव भी नज़दीक है और ऐसे में ज़्यादा ब्रेन वॉश लोग जो पॉलिटिकल पार्टियाँ हैं वो करती हैं।
देखिए मैडम, मैं ये मानता हूँ कि सोशल मीडिया की सीढ़ी चढ़ करके ये सत्ता आई थी 2014 में, हम भी देखते थे, ठीक है ना।
हाँ, हम्म, हाँ, इसी को उतार देंगे नीचे।
तो सोशल मीडिया की सीढ़ी पर अब हम जनता बैठ गए हैं
हाँ, हम्म, कलीम शेख बैठ गया,
और लट लेके बैठे हैं हम।
लट लेके बैठा, हाँ, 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 मेरा वोट, सही बात, हाँ,
वो लट क्या है पता है? ये है मेरा वोट, मेरा वोट मेरा लट, और हम वही सीढ़ी पर बैठ गए हैं और वहीं से दौड़ाएंगे।
हाँ,
आप देख ही रहे हो रिजल्ट आने लगा।
हाँ,
और ये नहीं है कि सिर्फ यही दौड़ाए जाएंगे, वो चिप वाली मैडम भी दौड़ाई गई है पटना में, आपको पता होगा।
हाँ, वीडियो देखा मैंने,
तो उन्होंने कहा कि मैंने व्हाट्सअप से ये किया था, व्हाट्सअप मैसेज पढ़ा था, केस कर दूंगी।
हाँ, हाँ,
अरे भाई, व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी का ज्ञान फिर बांट रहे थे आप हमें। हाँ, हम तो यूनिवर्सिटी में हमारे बच्चे पढ़ना चाह रहे हैं, इसका मतलब आप लोग व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी में हमारे बच्चों को पढ़ाना चाह रहे हैं।
हाँ।
तो हमें इस तरह का भारत नहीं चाहिए। हमारा पुराना दिन लौटा दो, हमारा पुराना भारत ही अच्छा है, जिसमें हम सब मिलजुल करके प्यार से रहते थे। कि ये दिल कुछ ऐसे आपके वादों में फंस गया, कसमें उठाई आपने तो दिल मचल गया।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।